हेलो बच्चों, बेटा अगले 10 मिनट के अंदर electrostatic potential एंड capacitance की सारी की सारी एनसीईआरटी की जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वो मैं आपको बताने वाला हूं। तो बड़ा ध्यान से समझना, क्योंकि ये बातें कहीं ना कहीं क्वेश्चन सोल्व करने में हमारी बहुत हेल्प करती है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम electrostatic potential से। देखो, किसी पॉइंट पे पोटेंशियल को डिफाइन कैसे किया गया, इसकी डेफिनेशन को ध्यान से समझना। इसकी डेफिनेशन क्या है कि हम एक, एक coulomb charge, positive one coulomb charge को इंफिनिटी से धीरे धीरे उस पर्टिकुलर पॉइंट पे लेके आते हैं जहां हमें उस पॉइंट का पोटेंशियल निकालना है। और इस रीजन में हो सकता है कुछ चार्ज प्रेजेंट है, एक दो तीन कितना भी चार्ज हो सकता है, जिसकी इस, यहां पर इस रीजन में एक्सटर्नल फील्ड होगी। जब एक कूलाम चार्ज को इंफिनिटी से यहां लाएंगे तो रास्ते में ये फील्ड के कारण उस पर फोर्स लगेगा और इस फोर्स के कारण उस पर एक्सेलरेशन आ सकता है। लेकिन हमें उस चार्ज को धीरे धीरे लाना है क्योंकि डेफिनेशन ही ये कहती है। तो उसके लिए एक्सटर्नल एजेंट जो लेके आ रहा है उसको उस इलेक्ट्रिक फोर्स के अगेंस्ट एक फोर्स लगाना पड़ेगा ताकि नेट फोर्स जीरो हो जाए, और बिल्कुल धीरे धीरे उस चार्ज को यहां पे लेके आएंगे। तो इस एक्सटर्नल एजेंट ने यहां तक लाने में एक कूलाम चार्ज पे जो वर्क किया है, that work is known as potential of that point. लेकिन बेटा पोटेंशियल अब हमने क्या किया, इंफिनिटी से लेके आ रहे हैं। अब इंफिनिटी मतलब कुछ नहीं, कोई ना कोई एक बहुत दूर एक पॉइंट होगा, वहां से लेके आ रहे हैं। तो हमें एक रेफरेंस लेना पड़ रहा है कि हम कहां से चार्ज को लेके आ रहे हैं। तो बाय डिफॉल्ट हमने क्या किया, पोटेंशियल इस पॉइंट का डिफाइन करने के लिए एक रेफरेंस लिया, उसको बोलते हैं रेफरेंस पोटेंशियल, कि हमने इंफिनिटी का बहुत दूर वाले पॉइंट का पोटेंशियल जीरो मान लिया और वहां से यहां तक लाने का वर्क देखा। तो बेसिकली इलेक्ट्रिक पोटेंशियल किसी पॉइंट के डिफाइन करने के लिए हमें एक रेफरेंस मानना पड़ता है। ये फ्रेम डिपेंड करेगा कि वो रेफरेंस हमने कहां जीरो माना है, और वहां से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला निकल के आ जाता है, VP is equal to minus E dot D R। Integration करेंगे इंफिनिटी से उस पॉइंट तक लाने में। अब जो भी चार्ज के कारण फील्ड निकालनी है, पोटेंशियल निकालना है, उस चार्ज की फील्ड को यहां रखेंगे और सोल्व करके आंसर निकाल लेंगे। इसी का यूज करके हम बहुत सारे फॉर्मूले डेराइव करते हैं, जैसे पॉइंट चार्ज के कारण electric potential K Q by R, hollow sphere का इलेक्ट्रिक पोटेंशियल बाहर होता है पॉइंट चार्ज की तरह के क्यू बाई are, अंदर सरफेस के बराबर होता है क्योंकि अंदर फील्ड जीरो होता है, तो अंदर का पोटेंशियल हो जाता है K Q upon capital R, जो कि पूरे में यूनिफॉर्म रहेगा। सॉलिड स्फीयर की बात करूं तो बाहर का पोटेंशियल पॉइंट चार्ज की तरह होगा, लेकिन अंदर पोटेंशियल वेरी करता है पैराबोलिकली।
और सेंटर का पोटेंशियल सरफेस के पोटेंशियल का डेढ़ गुना हो जाता है, three by two times of K Q by capital R. K Q by capital R surface का पोटेंशियल था। ऐसे और भी, जैसे रिंग के एक्सिस पे के क्यू अपॉन डिस्टेंस निकाल देते हैं, root over R square plus X square, ring का हो गया। और एक सर्कुलर आर्क पे चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है, उसके कारण सेंटर का पोटेंशियल के क्यू बाई आर, क्योंकि पोटेंशियल बेटा एक स्केलर क्वांटिटी होती है, हमें देखना होता है कि चार्ज कितने डिस्टेंस पे रखा है। इस तरीके से बहुत सारे फॉर्मूले हम निकाल लेते हैं और वो काम आते हैं। इसके बाद बात आती है, ये तो था एक पॉइंट का पोटेंशियल जिसके लिए रेफरेंस हमने माना था, लेकिन देखो जैसा तुमने बहुत बार सुना होगा, कई एक्सपेरिमेंट में भी देखा होगा कि वायर को टच करके दिखाते हैं, देखो मेरे करंट नहीं लगा, हाई वोल्टेज वायर है। पक्षियों के बारे में देखा होगा कि पक्षी हाई वोल्टेज लाइन पे बैठे हैं लेकिन उनको करंट नहीं लग रहा, क्योंकि बेटा पोटेंशियल सिर्फ एक पॉइंट का पोटेंशियल, एक लाइन का पोटेंशियल कोई मायने नहीं रखता है, क्योंकि जब तक हम रेफरेंस डिफाइन नहीं करेंगे तब तक उसकी कोई वैल्यू नहीं है। हां, जहां दो वायर आ गए और अलग-अलग पोटेंशियल है उनको टच करेंगे तो हालत खराब हो सकती है, पक्षी की भी हो सकती है यदि वो अलग-अलग दो वोल्टेज वाली लाइन को टच करता है तो। तो बेसिकली हमें दो पॉइंट का पोटेंशियल डिफरेंस निकालना पड़ेगा और वो रेफरेंस पे डिपेंड नहीं करेगा, क्योंकि इंफिनिटी पे जीरो मानते हुए यहां का पांच वोल्ट है, यहां का दस वोल्ट है, तो दोनों का डिफरेंस पांच वोल्ट है। अब तुम इंफिनिटी पे कुछ भी मान लो, ये डिफरेंस चेंज होने वाला नहीं है। तो बेसिकली हमें दो पॉइंट के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस निकालना क्या एक फॉर्मूला यहां से निकल के आता है। यही फॉर्मूला लिमिट चेंज होकर के ये बन जाता है VA माइनस वीबी, ए और बी के पोटेंशियल का डिफरेंस VA माइनस वीबी, ये होता है E dot D R A to B। ध्यान रखना यहां माइनस साइन नहीं लगाया है, पहले वाला पॉइंट का लिमिट पहले, बाद वाले का बाद में, और इससे हम पोटेंशियल डिफरेंस निकाल लेते हैं। लेकिन पता है इंटीग्रेशन का नाम देखते ही हमें डर लगने लग जाता है कि और पता नहीं क्या करना पड़ेगा, बल्कि 99% केसेस में हमें इंटीग्रेशन की जरूरत ही नहीं पड़ती है, क्योंकि हमें जो फील्ड दी जाती है वो यूनिफॉर्म दी जाती है, और यूनिफॉर्म फील्ड के लिए पोटेंशियल डिफरेंस निकालना बहुत आसान हो जाता है यदि हम इस फॉर्मूले को मॉडिफाई करके यहां आ जाएं तो। ध्यान से समझना, यदि दो पॉइंट जिस एक रीजन है जिसमें यूनिफॉर्म फील्ड है, उसमें ई मैग्नीट्यूड की फील्ड है, हमें दो पॉइंट के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है, तो सिंपल सा तरीका ध्यान रखना, इलेक्ट्रिक फील्ड की value into distance in the direction of electric field. For example, एक पॉइंट यहां है, एक पॉइंट यहां है, फील्ड इधर है, तो ई इंटू ये डिस्टेंस। लेकिन यदि एक पॉइंट यहां और एक पॉइंट यहां है ऐसे एंगल पे, लेकिन फील्ड इधर है, तो तुम्हें ये डिस्टेंस नहीं लेनी है, इस डिस्टेंस का वो कंपोनेंट जो इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में है, तो ई इंटू वो डिस्टेंस, दोनों पॉइंट के बीच की distance in the direction of electric field, बहुत इंपॉर्टेंट निकल के आता है और आराम से पोटेंशियल डिफरेंस निकल जाता है।
पोटेंशियल में सबसे ज्यादा मिस्टेक पता है किस बात की होती है? प्लस माइनस साइन की। पोटेंशियल डिफरेंस में यह समझ नहीं आता कि प्लस का 10 वोल्ट आएगा या माइनस का 10 वोल्ट आएगा। बेटा एक बात ध्यान रखना, एक पॉइंट बता रहा हूं, हमेशा दिमाग में रखना, यदि हम इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में चल रहे हैं तो पोटेंशियल हमेशा डिक्रीज होगा, और इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट चल रहे हैं तो पोटेंशियल इंक्रीज होगा, और इलेक्ट्रिक फील्ड के परपेंडिकुलर चल रहे हैं तो पोटेंशियल में चेंज नहीं होगा। इस तरीके से तुम डिसाइड कर सकते हो कि आंसर तुम्हारा प्लस का आएगा या माइनस का आएगा। ये थी पोटेंशियल की बातें। इसके बाद नेक्स्ट आता है potential energy, electrostatic potential energy. देखो बेटा, पोटेंशियल एनर्जी की बताऊं तो जैसे हमने एक कूलाम चार्ज को इंफिनिटी से वहां तक लाए थे, वो उस पॉइंट का पोटेंशियल बन गया था। यदि मैं पोटेंशियल एनर्जी की बात कर रहा हूं तो पहली बात तो ये किसी एक चार्ज का नहीं होता है, ये एक सिस्टम का होता है। पोटेंशियल एनर्जी किसी एक चार्ज की नहीं, एक सिस्टम की होती है। ऐसा नहीं होता कि इकलौता चार्ज है उसकी पोटेंशियल एनर्जी। भाई उस रीजन में कोई और चार्ज होंगे, उनके आपस की इंटरेक्शन पोटेंशियल एनर्जी बनी होगी कुछ। तो पोटेंशियल एनर्जी हमेशा किसके लिए डिफाइन की जाती है? एक सिस्टम के लिए। अब सुनो, यहां कुछ चार्जेस रखे हुए हैं इस रीजन में, ठीक है, और मुझे एक चार्ज को इंफिनिटी से किसी पॉइंट तक लाना है, और अब मुझे इस पॉइंट पर इस चार्ज की पोटेंशियल एनर्जी बतानी है। अब इस चार्ज की नहीं होगी वो, एक्चुअल में इस सिस्टम के कारण, पूरे चार्जेस के कारण इस चार्ज के साथ इंटरेक्शन पोटेंशियल एनर्जी होगी। क्या होगी? Interaction potential energy. मैं थोड़ा आसान करता हूं, पहले समझने के लिए हम क्या करते हैं, सिर्फ दो ही चार्ज लेते हैं। एक चार्ज ये रखा, एक चार्ज ये रखा, दोनों की पोटेंशियल एनर्जी। तो डिफाइन क्या किया जाएगा, हम दोनों को इंफिनिटी में फेंक दिया। इंफिनिटी से अब एक पहले एक चार्ज को लेके आएंगे, कोई दूसरा चार्ज ही नहीं है यहाँ, तो ये फ्री में आएगा, कोई फोर्स नहीं लगाएगा इसके ऊपर, ये अकेला ही तो आ रहा है, खुद के कारण खुद पे थोड़ा फोर्स लगा लेगा। फिर अब दूसरे को लेके आएंगे, अब जब इसको लेके आ रहे हैं तो ये उसको आने से मना करेगा या अट्रैक्ट करेगा, कुछ ना कुछ फोर्स लगाएगा, तो उसके अगेंस्ट एक्सटर्नल को वर्क करना पड़ेगा, और ये जो वर्क होगा ये उसकी पोटेंशियल एनर्जी में इकट्ठा हो जाएगा। इस बात को ऐसे ही समझो जैसे एक बॉल को हम ऊपर लेके जाते हैं और छोड़ते हैं तो वो अचानक से गिरती है, उसके पास काइनेटिक एनर्जी आती है। वो एनर्जी कहां से आ रही है? एक्चुअल में जब हम ऊपर लेके जा रहे थे तो जो हमने वर्क किया था वो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी में इकट्ठा हो गया। सेम ऐसे ही दो चार्ज को आपस में पास ला रहे, जबरदस्ती पास ला रहे और यहां रख रहे हैं, जैसे छोड़ेंगे भाग जाएंगे। इसका मतलब क्या हुआ, इन दोनों पे पास लाने में जो हमने वर्क किया था इन्होंने इकट्ठा कर लिया पोटेंशियल एनर्जी में, और जैसे छोड़ा भाग गए, काइनेटिक एनर्जी में आ गए। तो पोटेंशियल एनर्जी एक्चुअल में ये जो कंजर्वेटिव फोर्स होते हैं ना, ये हमेशा एनर्जी को स्टोर कर लेते हैं अपनी पोटेंशियल एनर्जी में, और जरूरत के टाइम पे उसको वापस से रिलीज भी कर देते हैं।
तो यहां से दो चार्ज के लिए जो electrostatic potential एनर्जी का फॉर्मूला आता है that is K Q one Q two by R. बहुत आसान सा फॉर्मूला है, दो charge Q one Q two R distance पे रखे हैं तो पोटेंशियल एनर्जी आएगी K Q one Q two by R. ठीक है, यदि तीन चार्ज हो तो फिर हम जोड़े बनाते हैं, तीन चार एक दो तीन, इन दोनों का जोड़ा, इन दोनों का जोड़ा, इन दोनों का जोड़ा। चार चार्ज है तो जोड़े बनाते हैं, पांच है तो जोड़े बनाते हैं। और जोड़े बनाने का एक फॉर्मूला निकल के आता है N N minus one by two. जैसे तीन चार्ज है तो एन हो गया three, three into three minus one by two निकल के आएगा, तीन जोड़े बनेंगे। ऐसे चार रखो, पांच रखो, जितने भी पेयर बन सकते हैं पॉसिबल वो हम पेयर बनाते हैं। हर पेयर की पोटेंशियल एनर्जी लिखते हैं, सबको ऐड कर देते हैं, नेट पोटेंशियल एनर्जी आ जाती है। ये तो था सिस्टम की बात कि तीन चार्ज का सिस्टम है, पांच चार्ज का सिस्टम है, जो भी। लेकिन एक होती है इंटरेक्शन पोटेंशियल एनर्जी। जैसे मान लो यहां दस चार्ज रखे, ठीक है, अब एक नए चार्ज को मैं इन, कहीं से भी ला करके यहां रख रहा हूं किसी पॉइंट पे, इन दस चार्ज के आसपास यहां कहीं, तो मुझे सिस्टम की नहीं निकालनी भाई, दस जो पहले से रखे थे इनकी भी आपस में होगी एनर्जी, बट मुझे वो नहीं निकालनी, मुझे सिर्फ वो एनर्जी निकालनी है जो नए चार्ज के कारण यहां आई है, जो पहले थी वो थी, अब जो चार्ज लेके आ रहा हूं उसके कारण एडिशनल कितनी पोटेंशियल एनर्जी आई है, ये कैसे निकालें? इसके लिए एक फॉर्मूला होता है। क्या? वो चार्ज जो हम लेके आ रहे हैं इनटू जिस पॉइंट पे लाके उसको रख रहे हैं वहां का पोटेंशियल। तो उस चार्ज को उस पॉइंट के पोटेंशियल से मल्टीप्लाई कर दोगे तो यहां से वो पोटेंशियल एनर्जी आ जाएगी। सेम ऐसे ही यदि एक चार्ज को इस पॉइंट से इस पॉइंट तक लाओगे तो पोटेंशियल एनर्जी में कितना चेंज होगा? हम कहेंगे भाई Q into potential difference से मल्टीप्लाई कर दो, Q into V की जगह Q into delta V हो जाएगा, वो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी आ जाएगा। ये कैसे काम आएगा? जैसे देखो एक, एक स्क्वायर के कॉर्नर पे चार्जेस रखे हैं, ठीक है, मैं एक चार्ज को इंफिनिटी से ला रहा हूं और सेंटर पर रख रहा हूं, मुझे पूछ ले बताओ कितना वर्क करना पड़ेगा, तो हम सीधा सा दिमाग लगाएंगे भाई ये जो वर्क करना पड़ेगा ये कहां जाएगा, इसकी पोटेंशियल एनर्जी में। तो देखो जो चार चार्ज पहले से रखे थे उनकी एनर्जी से मुझे क्या मतलब, वो तो पहले भी थे वो बाद में भी रहेंगे। तो एडिशनल क्या आया है, नया चार्ज, उसकी पोटेंशियल एनर्जी निकाल लो इन चार के कारण, बस वो ही वर्क डन करना पड़ेगा। और वो कैसे निकालेंगे, हम कहेंगे जो चार्ज ला रहे हैं वो इनटू यहां सेंटर का पोटेंशियल, आंसर आ जाएगा। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस हम करते हैं, ठीक है। तो ये होगी पोटेंशियल एनर्जी की बात। अब आगे बढ़ते हैं चैप्टर में, नेक्स्ट आता है कंडक्टर। देखो बेटा कंडक्टर क्या होता है, कंडक्टर एक ऐसे समझो कि एक ऐसा मटेरियल है जिसमें large number of free electrons है। फ्री मतलब फ्री मतलब वो लूजली बाउंड है न्यूक्लियस के साथ, इतना ज्यादा स्ट्रांगली अट्रैक्टेड नहीं है। जरूरत के टाइम पे वो इलेक्ट्रॉन दे देते हैं कि भाई कंडक्शन कर ले, मतलब इधर उधर मटेरियल में घूम ले, कोई दिक्कत नहीं है। इसको बोलते हैं हम कंडक्टर, जिसके अंदर लार्ज बहुत सारे, हम बोलने में बोल देते हैं इनफाइनाइट, बट इनफाइनाइट नहीं होता, एक्चुअल में बहुत लार्ज नंबर होता है, लेकिन फिक्स नंबर होता है, ऐसा नहीं होता इनफाइनाइट। ये हो गया कंडक्टर। इसकी कुछ प्रॉपर्टीज हैं जो हमें ध्यान रखनी होती हैं। जैसे कंडक्टर को यदि एक्सटर्नल फील्ड में रखते हैं तो ये चार्ज इंड्यूस कर लेता है और अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा क्या बना लेता है, जीरो। मतलब बाहर की इलेक्ट्रिक फील्ड क्रॉस करके कंडक्टर को नहीं जा सकती। यहां से एक कंडक्टर का बहुत इंपॉर्टेंट काम निकल के आता है, वो आता है सील्ड बनाना। यदि मान लो किसी रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड है और हमारे पास कोई एक ऐसा डिवाइस है जिसको हम इलेक्ट्रिक फील्ड से खराब होने से बचा रहे हैं, तो उसको कुछ नहीं करना, तुम्हें उसको क्या करना है, एक कंडक्टर के अंदर, मतलब होलो सेल, कंडक्टिंग सेल के अंदर बंद कर देना, जैसे ज्योमेट्री बॉक्स के अंदर बंद कर देना, मेटालिक ज्योमेट्री बॉक्स है उसके अंदर बंद कर दो, तो बाहर की फील्ड अंदर नहीं जाएगी। ये एक्सपेरिमेंट देखा होगा, मोबाइल फोन को ज्योमेट्री बॉक्स के अंदर रख के बंद कर देते हैं तो सिग्नल नहीं जाता अंदर। क्यों? क्योंकि सिग्नल में क्या होती है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, जिसमें इलेक्ट्रिक फील्ड होती है, तो वो अंदर जा ही नहीं पाती है। ये कंडक्टर के कारण होता है, ठीक है। और कंडक्टर के कुछ पॉइंट्स हमें ध्यान रखने चाहिए, जैसे कंडक्टर के सरफेस पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वो हमेशा सरफेस के परपेंडिकुलर होती है, अंदर तो जीरो होती है, सरफेस पे उसके परपेंडिकुलर होती है। कितनी? वहां की charge density upon epsilon naught is equal to sigma upon epsilon naught, ठीक है। कंडक्टर के अंदर फील्ड जीरो है, मतलब अंदर किसी चार्ज को घुमाओगे कोई फोर्स नहीं लगेगा, कोई वर्क डन नहीं होगा, मतलब कंडक्टर पूरा का पूरा इक्विपोटेंशियल ऑब्जेक्ट होता है। पूरे कंडक्टर का पोटेंशियल क्या होता है, सेम होता है। तो ये कुछ बातें हैं कंडक्टर की जो इसको स्पेशल बनाती है, हमें ध्यान रखना चाहिए। कंडक्टर का यूज करके हम बनाते हैं कैपेसिटर। कैपेसिटर बेसिकली एक कंडक्टर ही होता है जिसपे हम चार्ज स्टोर करते हैं, जिससे अब देखो एक कंडक्टर है जिसपे हमने कुछ चार्ज रखा, तो उस चार्ज के कारण वहां इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी, और जिस रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड होती है, इलेक्ट्रिक फील्ड के फॉर्म में एनर्जी स्टोर होती है। यदि हम उस चार्ज को किसी तरीके से उस कंडक्टर से एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं तो एक प्रकार से हम उस एनर्जी को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। तो कंडक्टर एक एनर्जी स्टोरिंग डिवाइस होता है जो इलेक्ट्रिक फील्ड के फॉर्म में एनर्जी को स्टोर करता है, ठीक है। वैसे तो एक, एक आइसोलेटेड कंडक्टर जैसे एक स्फीयर है, आर रेडियस का स्फीयर है, इसका capacitance निकल के आता है four pi epsilon naught R. ये कोई अच्छा कंडक्टर, अच्छा कैपेसिटर नहीं होता है। इसके लिए क्या करते हैं, दो कंडक्टर को पास पास रखा जाता है जिससे कि एक अच्छा कैपेसिटर बन के आता है। और जो हमारे सिलेबस में जो सबसे ज्यादा हमारे सिलेबस में काम आता है वो होता है पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, जिसमें दो लार्ज कंडक्टिंग प्लेट को पास पास ऐसे रख दिया जाता है, लार्ज कंडक्टिंग प्लेट्स को। तो ये जो सिस्टम बनता है इसको हम बोलते हैं कैपेसिटर, ठीक है। अब बात आती है कैपेसिटर का capacitance. capacitance एक प्रकार से होता है कि उस कैपेसिटर के अंदर चार्ज स्टोर करने की कितनी कैपेसिटी है, उसको मेजर करने का तरीका है capacitance. और ये जो पैरेलल प्लेट कैपेसिटर निकल के आता है इसका capacitance आता है epsilon naught A by D. तो कैपेसिटर के लिए देखो कुछ बहुत ही यूजफुल जो बातें हैं मैं वो बात बताने जा रहा हूं। कैपेसिटर का formula epsilon naught A by D, कई बार neet में सिर्फ इसी फॉर्मूले से क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो epsilon naught A by D इसका capacitance होता है। वो कहेगा डी को इतना घटा दिया, ए को इतना बढ़ा दिया, बताओ capacitance पे क्या इफेक्ट आएगा। इस टाइप के क्वेश्चन यहां से कर सकते हैं। डी आधा कर दिया capacitance डबल हो जाएगा, एरिया आधा कर दिया capacitance आधा हो जाएगा। ऐसे ही चेंजेस कर करके वो क्वेश्चंस पूछता रहता है, परसेंटेज चेंज करके पूछ लेगा। नेक्स्ट आता है बहुत ही इंपॉर्टेंट, दो प्लेट्स हैं पैरेलल प्लेट्स, एक पे चार्ज क्यू देंगे, एक पे चार्ज माइनस क्यू हो जाता है। एक पे क्यू तो दूसरे पे उसका निगेटिव चार्ज आता है माइनस क्यू। अब प्लस माइनस पास पास है तो अट्रैक्ट करेंगे, तो दोनों प्लेट के बीच में फोर्स कितना लगता है, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, कई बार neet में क्वेश्चन इस पे पूछा गया है। तो ये फोर्स का फॉर्मूला सीधा रट के रखना है, Q square upon two A epsilon naught. Force कितना होता है, Q square upon two A epsilon naught. ये क्यू क्या है, उस कैपेसिटर के ऊपर चार्ज। इसके बाद एक इंपॉर्टेंट केस आता है कि दोनों प्लेट के बीच में फील्ड कितना होगा। यूनिफॉर्म फील्ड होता है Q upon A epsilon naught. इस कैपेसिटर में एनर्जी कितनी स्टोर होगी उसका फॉर्मूला होता है हाफ सी वी स्क्वायर और Q square by two C. जो हमें डाटा अवेलेबल हो दोनों यूज कर सकते हैं, हाफ सी वी स्क्वायर भी यूज कर सकते हैं और Q square by two C भी। इन दोनों को कन्वर्ट किया जा सकता है using formula Q is equal to C into V, एक कैपेसिटर के लिए होता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है डायलेक्ट्रिक। डायलेक्ट्रिक क्या होता है? डायलेक्ट्रिक एक इंसुलेटिंग मीडियम होता है, कंडक्टिंग नहीं होता, मतलब इंसुलेटिंग जिसमें इलेक्ट्रॉन्स फ्री नहीं होते हैं पूरा इधर उधर मूव करने के लिए, ऐसे मीडियम को बोलते हैं डायलेक्ट्रिक। जब एक कैपेसिटर में डायलेक्ट्रिक को रखा जाता है तो डायलेक्ट्रिक पोलराइज हो जाता है, मतलब जब कैपेसिटर में रखेंगे मतलब एक्सटर्नल फील्ड में रख दिया, जैसे ही एक्सटर्नल फील्ड में डायलेक्ट्रिक को रखते हैं तो इसके अंदर नेट फील्ड घट जाती है, कम हो जाती है, ठीक है। जैसे कूलम्ब्स लॉ में फॉर्मूला पढ़ते हैं ना, इलेक्ट्रिक फील्ड होती है one upon four pi epsilon naught Q one Q two by R square, लेकिन जैसे मीडियम में रखते हैं तो one upon four pi epsilon naught epsilon R, नीचे एप्सिलॉन आर आ जाता है, उसको यहां नाम दिया जाता है डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट के।
तो जो भी बाहर फील्ड होगी स्लैब के अंदर, उस डायलेक्ट्रिक मीडियम के अंदर फील्ड बाहर का वन बाई के टाइम्स हो जाएगी, जहां के उसकी डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट होती है। ठीक है, फ्री स्पेस का डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट वन लेते हैं, कंडक्टर का डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट इनफाइनाइट लेते हैं, तो electric field one by infinite times मतलब जीरो हो जाती है। बाकी जो इंसुलेटिंग मीडियम आते हैं उनकी के की वैल्यू जीरो और इंफिनिटी के बीच में वेरी करती है, उसके हिसाब से फील्ड चेंज होती है। तो इससे capacitance पे क्या इफेक्ट आएगा? आता है। दो प्लेट है, उनके बीच में डायलेक्ट्रिक स्लैब रख देंगे, पूरा स्पेस भर देंगे, तो capacitance की जो वैल्यू होती है वो पहले की वैल्यू का के टाइम्स हो जाती है। के है डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट, तो नया capacitance के टाइम्स सी हो जाता है। इस फॉर्मूले पे भी कई बार क्वेश्चन neet में पूछा हुआ है। बस सिर्फ इतना ही कि पहले, अ, capacitance ये था, अब ये हो गया, बताओ कि क्या है, या ये डायलेक्ट्रिक डाल दिया, बताओ capacitance क्या हो जाएगा, या पहले चार्ज स्टोर इतना था अब इतना हो गया, बताओ के क्या हो जाएगा। इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। और अभी बताया कि अंदर जो स्लैब के अंदर फील्ड है वो बाहर की फील्ड का वन बाई के टाइम्स हो जाती है। बाहर फील्ड ई है तो अंदर ई बाई के हो जाएगी, जैसे ही फिर बाहर निकलेंगे स्लैब के फिर से ई हो जाएगी। तो सिर्फ इफेक्ट कहां आता है? स्लैब के अंदर अंदर आता है। ठीक है, तो ये हमारा पूरा electric potential एंड capacitance वाला चैप्टर है। तो ये जितने भी इंपॉर्टेंट फॉर्मूले बताए हैं बेटा, हर फॉर्मूले से क्वेश्चन कई पूछे गए हैं, अच्छे से याद रखना। ओके बेटा, thank you, thank you very much.